सारन के रिविल गंज के गोदना गाव में हीना साहब के पहुंचने के बाद जोड़दार तरीके से स्वागत किया गिया और उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे हीना साहब यहाँ पे मौजूद हैं दो सब इन से हम बात करेंगे मैडम क्या कुछ कहना चाहेंगी सीवा से आपका काफिला चला तमाम जगों इसमें क्या कहना है इसमें हम लोग फंक्सन में आए हैं इसमें हम लोग फंक्सन में आए हैं इंजॉय करने आए हैं और सब लोग हमारे अपने लोग हैं सब लोग साथ में आए हुए हैं बस नहीं कोई अतिहासिक नहीं है यह तो हमारा अपना नीजी परगराम है इसमें हम लोग आए हैं दावत में बस यही है और कुछ नहीं है जिस तरीके से लोग स्वागत कर रहे थे लोगों की कुछ डिमांड है और आप समझ भी गए होंगी हम पूछ नहीं रहें आप क्या उन डिमांड भी क्या कुछ कहना चाहें यह सब आते अराम से होगी जब उस तरह का प्रग्राम होगा अभी रहने दिया जाए तो बिल्कुल आपने देखा हीना साब से बाचीत हुई है और इनका साफ तरब रकाना है कि नीजी कारक्राम के तहत हमाय हुए है हलाकि जिस तरीके से लोगों का जो हुजून था रास्ते में जगा जगा पर इनका स्वागत किया गया चाहे माजी हो या फिर बहुत सारे चौक चौरा है जहां पर हीना साहब को यहां पर ला करके और जोरदार तरीके से स्वागत किया गया मुन्ना जी यहां पर मौजूद है और उनका जगा पर स्वागत आतिस बाजीयों का दोर रह यहां तो फूलों की बारिस कर दी गए यह जंदा का प्यार है साहब का प्यार है साहब के चाहने वाले लुग ते तरीके से नारे लग इसके बाद में मैडम का कोई और भी कार्ट करम नहीं है अब मान रहें कि आज भी लोगों में प्यार से नहीं है यह तो आप खुद देखें हैं हम क्या बताएंगे रात में और लोग रुकर करके स्वागत करें जी जी ये ये लोगों का प्यार है तो बिल्कुल आप देख सक के सदस्य है इन लोग दोरा स्वागत किया जा रहा हीना साहब का तो लगतार इसी तरीके से हीना साहब से भी बादचीत होई मुन्ना जी से भी बादचीत होई और इसी तरीके से आगे भी हमारी बादचीत होती रहेगी हमारे स्वहोगी रिशू के साथ चंदन कुमार एट